Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप पेटीएम चलाते हैं, पेटीएम एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं किसी भी पेमेंट को करने के लिए, चाहे आप किसी शॉप पे जाके करें या फिर कोई भी शॉपिंग करें, उसमें आप अपने पेटीएम वैलेट से पेमेंट करते हैं, मतलब आप अपने पेटीएम वैलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसके लिए आपको बार बार उसमें पैसे ऐड करने पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए तो मैंने आपको ऑलरेडी सिखाया था पिछली वीडियो में कि आप अपने पेटीएम में ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, कैसे उसे ऑन कर सकते हैं, जिससे आपको पेटीएम में बार बार पैसे ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप उस ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को कैसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं, मतलब उसे कैसे बंद कर सकते हैं। मतलब आपको अगर ये ज़रूरत नहीं है कि मेरे पेटीएम वैलेट में बार बार पैसे ऐड होते रहें तो मैं उसको कैसे बंद करूं, तो उसके लिए मैंने आपको ये वीडियो बनाई है। और इस वीडियो में पूरा डिटेल में मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि आप किस तरीके से अपने ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को डिसेबल कर सकते हैं, उसे बंद कर सकते हैं, डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपल अपनी पेटीएम की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपनी पेटीएम की एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद ये मेरी होम स्क्रीन आ गई। उसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में ऊपर अपनी प्रोफाइल का आइकन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन के अंदर जाना है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया। उसके बाद आपको यहाँ पे फोर्थ नंबर पे आप देख सकते हैं, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑटोमेटिक पेमेंट्स एंड सब्सक्रिप्शंस का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं जो आपने ऑटोमेटिक यहाँ पे ऐड मनी करा हुआ है वैलेट के अंदर, वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ किए हुए हैं, वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो इसको डीएक्टिवेट या बंद करने के लिए आपको क्या करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे इस एरो पे जो इसके सामने दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो ये इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, ऐड मनी टू वैलेट, ठीक है, five hundred to be added automatically when your balance goes below two hundred rupees, ठीक है। यहाँ पे चौबीस घंटे के अंदर ये डिडक्ट हो जाएंगे बैंक से और ऐड मनी हो जाएंगे वैलेट के अंदर। उसके बाद आप अगर आप इसे कैंसिल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे कैंसिल सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता तो आपको यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, आपको वहाँ पे क्लिक करके कर लेना है, यही ऑप्शन आ जाता है। तो मैं सिंपल इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे पूछ रहा है are you sure you want to cancel it, तो मैं यहाँ पे येस कर देता हूँ।
तो ये देख सकते हैं आप, your automatic payment is यहाँ पे डिसेबल हो गई है। अब ये बैक आके दिखा देता हूँ मैं आपको, दोबारा इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं अब यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं आ रहा। तो इस तरीके से आप उसे डीएक्टिवेट और बंद कर सकते हैं। आपको मैसेज भी आ जाएगा कि आपकी जो ऑटोमेटिक एड सेटअप जो भी आपने पेमेंट का किया था वो ऑटोमेटिक वाला बंद हो गया है। तो इस तरीके से आप अपनी ऑटोमेटिक पेमेंट्स को, ऐड मनी वाले ऑप्शन को बंद कर सकते हैं, डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने पेटीएम में ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को डिसेबल कर सकते हैं, उसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.